Hello Friends, Welcome to my YouTube Channel आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप भी चाहते हैं Instagram पर अपने Stylist Name को लिखना तो आप कैसे लिखिएगा तो आप इस वीडियो को देखते रहे हैं तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर Instagram पर अपना जो name है जो change करके अच्छे वाले Stylist font में लिखा हुआ है अगर आप भी चाहते हैं Instagram पर इस तरह के font में Stylist में अपने name को लिखना तो आप कैसे लिखिएगा तो आप इस वीडियो को लास्त तक ध्यास से देख रहेगा इसके बाद आप शिख जाएगा कि किस तरह से आप Instagram पर अपने name को Stylist font में लिख सकते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है अपने mobile में Google browser को open करना है और Google browser के open होने के बाद आप तो यहाँ पर आपको क्या करना है font changer है जो लिख के search कर लेना है इसके बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे option है जो देखने को मिलेंगे तो आपको क्या करना है नीचे की तरह पर scroll करना है जहाँ पर भी आपको एक अच्छा उसा font है जैसे onlinefontchanger.com है मैं इसे select कर लेता हूँ और select करने के बाद आपको यह website है जो open हो जाएगा तो इसके बाद आपको क्या करना है उपर में आपको write your text हीर है तो आपको यहाँ पर अपना नाम है जो type कर लेना है और name type करने के बाद आपको क्या करना है नीचे के तरफ एस्कॉल करना है जहाँ पर भी आपको बहुत सारे option है जो देखने को मिल जाएंगे तो आपको नीचे के तरफ एस्कॉल करते हुए जाना है और जो भी आपको यहाँ पर अच्छा लग रहा है आपको stylish name लग रहा है आपको उसे select कर लेना होगा तो मैं यहाँ पर इसे select कर लेता हूँ तो select करने के बाद आपको यहाँ पर copy का option कर लिजेगा क्लिक करके और इसके बाद आपको यहाँ पर copied है जो so हो जाएगा इसके बाद आपको यहाँ से back आजाना है और back आने के बाद आपको अपने mobile में Instagram को open करना होगा और Instagram के open होने के बाद आपको यहाँ पर आपका profile है जो show होगा तो आपको इनीचे में profile पे click करना है तो आपको edit profile पे click कर देना है और edit profile पे click करने के बाद आपको name वाले option में जाना है और पहले वाला जो name है उसे आपको cut कर देना है तो अभी आपने जो name copy किया है जो आपको य तो आपको पेस्ट पर क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको उपर में टिक है तो आपको टिक पर क्लिक कर देना होगा और इसके बाद आपका नेम है जो यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा और आपके यहां से बैक आ जाना है तो बैक आने के बाद अब आपके इंस्टाग करना मत भूलिएगा